जय श्री कृष्णा मेरी यूट्यूब फैमिली। तो चलिए आज बनाएँगे बिल्कुल देसी अंदाज में sandwich, बिना किसी मेकर के, बिना किसी सांचे के, वो भी तवे पे, बिल्कुल अपने गाँव के देसी तरीके से। तो देखिए इन्हें मैंने कैसे बनाया वो देख लेते हैं किन किन चीज़ों की आवश्यकता है। तो देखिए इसके लिए मैंने ये सारी सामग्री इकट्ठी कर ली है। तो तीन बड़े साइज़ के आलू हैं, इन्हें इस तरह से हल्का छोटा छोटा तोड़ लिया हाथ से। आधा कप मटर थी, इससे खलबट्टे में कूटा है। और थोड़ा सा धनिया है बारीक कटा हुआ, एक शिमला मिर्च है, इसे ही बारीक बारीक कट कर लिया। दो हरी मिर्चें इन्हें भी कट कर लिया। थोड़ा सा अदरक इन्हें कद्दूकस कर लिया, एक गाजर को कद्दूकस किया है और बहुत थोड़ा सा पनीर है ये। ये थोड़ा सा पनीर लिया है। अगर आपके पास पनीर हो तो सही है, ना हो तो कोई ज़रूरी नहीं है। और देखिए अब हम इसका बनाएँगे मसाला। तो देखिए रखते हैं सबसे पहले कढ़ाई। कढ़ाई में डाल दिया सरसों का तेल। आप जो ऑयल यूज़ करते हैं वो डाल सकते हैं। मैंने सरसों का तेल डाला है और हमारे यहाँ पे सरसों का तेल ही खाया जाता है। तो देखिए आधी चम्मच डाल दिए काली सरसों। आपके पास राई हो छोटी वाली वो भी डाल सकते हैं। आधी चम्मच जीरा और थोड़ी सी डालेंगे हम इसमें साबुत धनिया। और उसके बाद इसे चलाते हैं अच्छे से। गैस का फ्लेम लो रखिएगा क्योंकि हमारे मसाले एकदम जरे ना, सिर्फ चटकें। और थोड़ी सी हरी मिर्च बारीक कटी हुई, थोड़ा सा अदरक कद्दूकस किया हुआ, इन्हें बहुत अच्छे से मिक्स किया है। इसका कलर चेंज होने के बाद इसमें डाल दी थी कश्मीरी मिर्च, वो शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को अच्छे से फ्राई किया है। उसके बाद डाला था गाजर कद्दूकस किया हुआ, इन्हें भी अच्छे से सॉफ्ट किया है। दो मिनट इसे भी पकाया। उसके बाद मैंने इसमें डाला है मटर। मटर को भी अच्छे से हम पकाएँगे। देखिए बिल्कुल कुटा हुआ है। इसे मैंने अगर मिक्सी में क्रश करती तो ये बहुत ज़्यादा वैसे हो जाते दाने इसके आते नहीं। जब इसके दाने मुंह में आते हैं तो बहुत अच्छा टेस्ट लगता है, इसलिए मैंने इसे खलबट्टे में कूटा है। आपके पास अदरक कूटने वाला आप उसमें भी कूट सकते हैं, नहीं तो चटनी वाला जो सिलबट्टा होता है उस पर भी अच्छे से कूट सकते हैं। तो देखिए जैसा सॉफ्ट हो गया, उसके बाद मैंने ये पनीर है कटा हुआ वो डाल देते हैं। अब हमने पनीर को भी डाल दिया है। इसे भी बहुत अच्छे से मिक्स करते हैं, जो कि इसमें जो पानी का अंश है वो सब जल जाए। पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए सब्जी में। बहुत अच्छे से हमारी sandwich बनकर तैयार होगी। तो देखिए अब इसमें डालेंगे हम थोड़े से मसाले। आधी चम्मच डाला है मैंने हल्दी पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच जीरा पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और अच्छे से थोड़ा सा डाला है मैंने इसमें चाट मसाला। तो इसे अच्छे से मिक्स करते हैं।
और सारे मसाले हमारे पक जाएंगे। देखिए अच्छे से फ्राई कर लिया है ना, जो मसाले हैं वो भी इसके साथ में अच्छे से पक जाएंगे। और अब फ्रेंड्स देखिए ये सब अच्छे से पक चुके हैं। तो जो हमारे आलू हैं, और इन्हें आलू को बिल्कुल ज़्यादा बारीक नहीं करना है, कद्दूकस नहीं, छोटा छोटा क्रम्बल कर लेना है हाथों की मदद से। और इसमें डाल देंगे हम स्वाद के अनुसार नमक और बहुत अच्छे से इन्हें मिक्स करेंगे जब तक इनमें सारे मसाले अच्छे से मिक्स ना हो जाएं, जब तक हमें इसी तरह से इसे मिक्स करना है। और फ्रेंड्स वही पुरानी छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप चैनल पर नए हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। आप भी ऐसी गांव की recipe ट्राई कर सको, आपके भी कुछ काम आ सकें ये recipe, तो आप इन्हें चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए हरा धनिया डाल दिया और अच्छे से, बहुत अच्छे से इसे मिक्स किया, मसाला बनकर तैयार हो गया है। अब इन्हें हम ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं एक साइड में। तब तक हम इसके लिए बनाएंगे एक चटनी। तो इसमें डाल दिया है मैंने धनिया, दो हरी मिर्च, थोड़ी सी अदरक कटी हुई और थोड़े से मूंगफली के दाने। और अब हम डालेंगे इसमें आधी चम्मच जीरा, थोड़ा सा स्वाद के अनुसार सफ़ेद नमक, थोड़ा सा काला नमक और थोड़ा सा पनीर, बहुत थोड़ा सा है ये पनीर को क्रम्बल करके डाल देते हैं इसमें। और आधे नींबू का रस, आधे नींबू का रस डाल देते हैं इस तरह से। और बहुत थोड़ा सा डालेंगे पानी, चटनी को ज़्यादा पतला नहीं बनाना है, सिर्फ हमें मतलब sandwich के लिए चाहिए चटनी, तो इसलिए ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। अब देखिए इस तरह की गाढ़ी चटनी बनकर हमारी तैयार है, एकदम पतली भी नहीं है और बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं है, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। तो देखिए अब मसाला भी हमारा ठंडा हो गया, एक में टमाटो केचप है और ग्रीन चटनी है। अब ये हमारी चीज़ें चाहिए सब तैयार है, अब बनाएंगे हम sandwich. तो देखिए मैंने ये ब्रेड लिए हैं, आठ ब्रेड लिए हैं। आपको जितने बनाने हैं आप उस हिसाब से तैयारी कर सकते हैं। तो अब मैं इस पर थोड़ी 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 ये चटनी लगाऊंगी एक ब्रेड के ऊपर इस तरह से। फ्रेंड्स ये ध्यान रखिएगा चटनी बहुत ज़्यादा पतली नहीं होनी चाहिए, अगर पतली चटनी है तो हमारे sandwich ख़राब हो जाएंगे, अच्छे नहीं बनेंगे। और एक पे लगाएंगे हम ये टमाटो केचप इस तरह से। देखिए मैंने बहुत अच्छे से इस पर लगा दिया है। अब हमारे जो आलू हैं वो हम इस पर लगाएंगे। तो देखिए आप चम्मच से भी लगा सकते हैं और मेरी तरह हाथ से भी लगा सकते हैं, ज़रूर नहीं है अगर चम्मच से आप सही तरह से नहीं लग रहे हैं तो आप हाथ से भी इन्हें अच्छे से सेट कर सकते हैं इसके ऊपर। अब हर किसी के यहाँ तो सांचा होता नहीं है, तो आप इस तरह से देसी तरीके से आप sandwich बहुत अच्छे से तवे पर बना सकते हैं। और बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आती है, बहुत स्वाद के साथ खाते हैं। एक बार आप इस तरह से ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और इसे हम इस तरह से बना के एक साइड में रख लेते हैं और सब sandwich को हम इस तरह से भर के एक साइड में रख दें। अब एक बार में हम इन्हें सेकेंगे। तो देखिए इस तरह सब पे चटनी को हम लेप करेंगे और उसके बाद में चटनी लगा के अच्छे से ब्रेड के ऊपर चारों कोनों तक और हम आलू को इस पर सेट कर देते हैं। दोनों पे इस तरह चटनी लगा ली है। आपको जो चटनी पसंद हो वो लगा सकते हैं। टमाटो केचप की जगह ग्रीन चिली सॉस भी लगा सकते हैं। आप चटनी ना बनाएँ धनिए की तो आप दोनों तरह की सॉस लगा कर और मतलब टमाटो केचप भी दोनों ब्रेड पर लगा सकते हैं, तब भी बहुत अच्छी बनती है। तो देखिए इस तरह से इन्हें भी फैला देती हूँ इनके ऊपर। और इतनी स्वादिष्ट लगती हैं कि बच्चे के तो बच्चों के तो पेट ही नहीं भरते हैं। दो दो sandwich अकेले एक एक बच्चा खा सकता है, इतनी मतलब टेस्टी बनती हैं। एक बार आप अपने बच्चों को बहुत ही स्वादिष्ट और हेल्दी हमारी ये sandwich बनकर तैयार होती हैं। मार्केट की जो चीज़ें होती हैं उनसे बचाने के लिए बच्चों को ऐसे नाश्ता घर पर बनाते रहना चाहिए, जो बच्चों के पेट भी भरें और उनके लिए नुकसानदायक भी ना हो। तो इस तरह से देखिए मैंने इन्हें भी सेट कर लिया है और दूसरी भी मैं इसके ऊपर ये ब्रेड लगा देती हूँ। देखिए हाथ से मैंने इसे अच्छे से सेट किया, अब ये ब्रेड लगा के इसे भी एक साइड में रख देते हैं। देखिए सबके लिए मैंने भर लिया। अब एक तवा लिया है, तवे पे मैंने लगाया देसी घी और एक साइड में हम ब्रेड के ऊपर भी घी लगाएंगे। आपके पास बटर हो तो आप वो लगा सकते हैं। हमारे गांव में तो देसी घी होता है जो घर का बना हुआ, हम वही यूज करते हैं, हम बटर वगैरह नहीं लगाते हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने लगाया इस पर देसी घी और इस साइड में जो इधर बिना घी लगी हुई साइड है इसे रखते हैं हम इस साइड में। तो देखिए बहुत अच्छे से मैं इसे कम से कम तीस चालीस सेकेंड एक साइड से सेकिएगा, फिर इसे पलट दीजिएगा। देखिए नहीं तो हमारी sandwich जल जाएगी। तो इस तरह से क्रंची और क्रिस्पी होने तक अलट पलट के बहुत अच्छे से सेक लीजिएगा। बहुत ही स्वादिष्ट हमारी sandwich बनकर तैयार हुई है फ्रेंड्स। एक बार आप इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने कमेंट करके बताइएगा कि आपको मेरी बनाई हुई sandwich कैसी लगी। तो देखिए हम इसे हटा लेते हैं अब। देखिए हमारी sandwich बनकर तैयार है, एकदम क्रिस्पी और क्रंची। तो इस तरह से आप ज़रूर बनाइएगा। तो देखिए अब इसे हम कट करके दिखाते हैं आपके लिए। देखिए गांव में कटर वगैरह तो होते नहीं है, इसी तरह से चाकू से काट के देखिए बिल्कुल फुल भरी हुई हमारी sandwich बनकर तैयार हुई है। बहुत ही टेस्टी है। इसके साथ किसी भी चटनी की आवश्यकता नहीं, क्योंकि हमने इसमें टमाटो केचप और जो हमारी चटनी बनी हुई है वो लगाई है। तो देखिए सबके लिए मैं इसी तरह से सेक लेती हूँ। और जो घी इधर उधर हो गया तो इसके तवे को हिला के इस तरह से घी के एकदम मैंने इसके लिए इसके नीचे तक पहुंचा दिया और बहुत अच्छे से क्रिस्पी और क्रंची हमारे सभी sandwich बनकर तैयार हैं।
देखिए कितनी अच्छी और कितनी फटाफट से बन जाती है। जब कोई आपको नाश्ता दिखाई ना देना बनाने के लिए घर में, अगर फ्रिज में आलू रखे हों तो आप इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही आसान तरीके से बनकर तैयार होती है फ्रेंड्स। सभी को बहुत पसंद आने वाली है, बच्चे बड़े बहुत शौक़ के साथ खाएंगे और आपकी बहुत तारीफ़ करेंगे। एक बार इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आप भी बनाइए, खाइए, अपने फैमिली मेम्बर को खिलाइए। बहुत ही टेस्टी हमारी sandwich बनकर तैयार है फ्रेंड्स। राधे राधे।